हेलो दोस्तों, नमस्कार। एस एम के चैनल में मैं आप सभी का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। सो ये आज के दिन का आखिरी वीडियो है एंड हम यहाँ पे कवर करने की कोशिश करेंगे कि कल जब बाज़ार खुलेगा तो कौन से इंपॉर्टेंट शेयर्स है जिनको आप चाहो तो पढ़ सकते हो, स्टडी कर सकते हो। बिकॉज जब बाज़ार यहाँ पे क्लोज था, दो दिन की छुट्टी हमेशा रहती है, सैटरडे संडे एंड फ्राइडे के दिन लेट नाइट कुछ इंपॉर्टेंट खबरें आती है। बाज़ार क्लोज हो जाने के बाद उसका रिएक्शन कल के दिन इन स्टॉक्स के ऊपर देखने के चांसेस आप लोगों को मिल सकते हैं। तो चलो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो फोकस तो रहने वाला है किसके ऊपर, हमारे बाजार के ऊपर। किस चीज़ के चलते चाइना ने जो स्टिमुलस पैकेज अनाउंस किया है राहत पे, अभी देखा गया तो डायरेक्टली इसको स्टिमुलस पैकेज मतलब कैसा है, वो डेप्ट के फॉर्म में उन्होंने दिया है, ठीक है, डायरेक्ट वाला नहीं था जैसे कि पहला 140 बिलियन का दिया था। यहाँ पे हम कह सकते हैं कि डेप्ट के फॉर्म में, बॉन्ड के फॉर्म में हम लोग को चीज़ें देखने को यहाँ पे मिल रही है, ठीक है। लोकल गवर्नमेंट की बात करें, उनको सपोर्ट करने की कोशिश करें। इन शॉर्ट एफ इस चीज़ को लेकर कल कैसे रिएक्शन दिखाएंगे उस हिसाब से हमारा निफ्टी को भी देखना है एंड चाइनीज़ बाज़ार को भी देखना है। क्या उनको ये वाला जो मतलब स्टिमुलस पैकेज अनाउंस तो किया है बट डेप्ट के वाला फॉर्म क्या ये पसंद आया या नहीं आया, तो कल ये एक देखने वाला इंटरेस्टिंग फैक्टर रहेगा। तो कल के दिन के हिसाब से निफ्टी फिफ्टी देखना है, ठीक है, चाइना का मार्केट देखना है, ठीक है, एंड हमारे F I S D I S activities में एफ I S का रिएक्शन क्या रहता है वो देखना इंटरेस्टिंग यहाँ पे होने वाला है, ठीक है। तो ये सबसे पहले इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको आप नोट करके चल सकते हो। देन अगर हम लोग यहाँ पे आगे बढ़ेंगे तो आपको बताइए मैक्सिमम रिजल्ट का ही सीजन देखने को मिल रहा है, तो बहुत सारे रिएक्शन कल देखने को मिल जाएंगे। वैसे तो खराब कंपनीज मतलब नंबर्स ही हम लोग को खराब देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं, तो पिटाई ज़्यादा ही देखने को मिल रही है। कुछ कंपनीज ने फिर भी इस टफ माहौल में, टफ पिच पे कुछ अच्छा स्कोर किया है, उसको भी आप रडार के ऊपर रख सकते हो। तो रिजल्ट के हिसाब से Ola electric के ऊपर आप फोकस रख सकते हो। कंपनी के नंबर हम लोग को देखने को मिले थे, तो कैसे रहे कंपनी के नंबर, तो आप यहाँ पे देख सकते हो। नेट लॉस हम लोग को थोड़ा सा नैरो होते हुए देखने को यहाँ पे मिल गया एंड रेवेन्यू हम लोग को 1214 करोड़ के आसपास जाते हुए देखने को यहाँ पे मिल गया। 39% की जंप हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल चुकी है। तो थोड़ा सा मिक्स रिएक्शन है, हम लोग ऐसा यहाँ पे कह सकते हैं। इन कंपनीज का जो फोकस होता है वो रेवेन्यू के ऊपर ही ज़्यादा देखने को यहाँ पे मिलता रहता है। तो Ola electric के प्रति बाजार का रिएक्शन कल कैसे रहेगा ये देखना इंटरेस्टिंग रहेगा, ठीक है। कंपनी के मार्केट शेयर की बात करें, पहले 50% प्लस था जो बाद में गिर के अभी 30 के आसपास अप्रॉक्सीमेटली चलते हुए देखने को मिल रहा है, बट स्टिल कंपनी अभी भी अपने सेगमेंट में नंबर वन पोजीशन को लीड करते हुए देखने को यहाँ पे मिल रही है। रिसेंटली बैड न्यूज़ की बात करें तो एक एंकर इन्वेस्टर का लॉकिंग भी खत्म हुआ था, तभी भी ज़बरदस्त आठ परसेंट की गिरावट देखने को मिली थी, विच शोज दैट कि किसी ने तो बड़ा माल बेचा होगा। SBI के नंबर देखने को मिले थे, काफ़ी इंप्रेसिव नंबर थे, एस्टिमेट को बीट यहाँ पे किया था, तो ज़रूर ये देखने वाली बात होगी कि मार्केट को ये नंबर अच्छे लगते हैं या नहीं। LIC की बात करें, इनके भी नंबर देखने को मिले थे, नंबर के साथ एक कमेंट्री भी था कि हेल्थ इंश्योरेंस सेगमेंट में वो एंट्री कर रही फाइनेंशियल 25 तक उनका जो एक्विजिशन है हेल्थ इंश्योरेंस कंपनी को खरीदने का वो कंप्लीट हो जाएगा, तो ये स्टॉक्स सरकारी रडार पे रहेंगे।
देन टाटा मोटर की बात करें तो नो डाउट अबाउट इट कि कंपनी के नंबर तो काफ़ी ख़राब देखने को मिले। हाँ, उम्मीद की अगर एक कोई किरण देखने को मिली है कि अगर इसमें अगर अच्छा ही पॉइंट पकड़ना है तो कंपनी के खास करके जैगवार लैंड रोवर की अगर हम लोग बात करें, जे एल आर की बात करें, तो वहाँ पे कमेंट्री उनकी कॉन्फिडेंस वाली देखने को मिल गई, ठीक है, कि उन्होंने कहा कि नहीं कोई बात नहीं, आने वाले समय में हम अच्छा परफॉर्मेंस यहाँ पे देंगे करके, ठीक है। अर्निंग्स की अगर हम लोग बात कर ले, मार्जिन्स की अगर हम लोग बात कर ले, तो उन्होंने शेयर होल्डर्स को कॉन्फिडेंस दिखाने की कोशिश की है। हाँ, नो डाउट अभी का समय खराब देखने को मिल रहा था, बट भविष्य में वो अच्छा करेंगे, तो क्या कॉमेंट्री इस वक्त गेम चेंज करेगी, ये देखने वाली बात तो यहाँ पे ज़रूर होने वाली है। यस, किसी ने कमेंट भी यहाँ पे किया था कि लास्ट टाइम कंपनी के नंबर एक्चुअल में अच्छे थे, बट कमेंट्री बहुत ही ख़राब थी, ठीक है, इस चीज़ के चलते गिरावट देखने को मिली थी। तो क्या इस वक्त इनके कमेंट्री गेम चेंजर साबित यहाँ पे होगी, क्योंकि ओवरऑल नंबर ऑन पेपर तो क्वार्टरली ईयरली पुअर देखने को मिल चुके हैं, इंक्लूडिंग एस्टिमेशन ऑल्सो, ठीक है, बट कमेंट्री हम लोग को अच्छी देखने को मिल चुकी है, तो एक काफ़ी इंटरेस्टिंग फैक्टर यहाँ पे होने वाला है। देन Premier Energies की अगर हम लोग बात करें, इनके नंबर देखने को मिले थे फ्राइडे के दिन मार्केट क्लोज हो जाने के बाद। तो नंबर्स की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो क्वार्टरली आप यहाँ पे परफॉर्मेंस देखोगे, ऑपरेटिंग प्रॉफिट की बात कर लेते हैं तो 358 का कितना हो गया, 381। एंड यहाँ पे आप सितंबर देख सकते हैं, सितंबर टू सितंबर, हाँ इसको नहीं देखना है यहाँ पे, ठीक है, मार्च के नंबर देखने को नहीं मिलते हैं। तो यहाँ पे हम कह सकते हैं कि ईयरली भी कंपनी ने अच्छा परफॉर्मेंस दिखाया, अच्छा क्या बहुत अच्छा दिखा है, मार्जिन 14 से 25 हो गए, क्वार्टरली 22 से 25 हो गए। एंड नेट प्रॉफिट भी अगर हम लोग देखेंगे 53 का नेट प्रॉफिट 200 हो गया, 198 का 200 हो गया, अर्निंग्स भी दो का साढ़े चार क्रॉस। एंड यहाँ पे अगर हम लोग बात करें 5.93 का अर्निंग्स थोड़ा सा हम लोग को 4.57 के आसपास नीचे जाते हुए देखने को यहाँ पे मिल चुका है, ठीक है। बट ओवरऑल अगर हम लोग यहाँ पे बात करें जो कंपनी का परफॉर्मेंस है काफ़ी शानदार हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल चुका है। अभी मार्केट को अच्छा लगता है कि नहीं, क्योंकि फिलहाल का माहौल कैसा है आप सभी लोगों को यहाँ पे पता ही है। नेक्स्ट बात करेंगे जेट एयरवेज, आप सभी लोगों को पता है फाइनली इनके ऊपर मोहर लग गई भाई कि जेट एयरवेज अभी वापस कभी नहीं उड़ पाएगा, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने बोल दिया कि लिक्विडेशन के ऑर्डर उन्होंने पास कर दिए, ठीक है। उसके पहले पाँच साल तक कोशिश चल रही थी कि इसको रिजॉल्व करने के लिए, रिवॉल्व करने के लिए, ठीक है, बट वो फाइनली रिजोल्यूशन प्लान फेल ही होते हुए देखने को मिल गया। तो यही बेटर ऑप्शन है कि अभी लिक्विडेशन का ऑर्डर ही दिया जाए। एंड इसके ऊपर भी मैंने वीडियो बनाया था कि सुप्रीम कोर्ट ने ये ऑर्डर पास कर दिया है। अभी जेट एयरवेज के जो शेयर्स है भाई, इसमें तो सिर्फ लोअर सर्किट ही देखने को मिल जाएगा, फिर भी कोई महान आत्मा होगा भाई तो भी वो बाय करने की कोशिश <laughs> करता होगा भाई। तो आपको पता ही है कि आ, मतलब रहते ऐसे बहुत सारे लोग जो रैंडमली किसी भी चीज़ में यहाँ पे उतर जाते हैं। तो आपको मैंने सीक्वेंस भी बताया था कि कैसे असेट बेचने के बाद पैसे आएंगे और वो पैसे का डिस्ट्रीब्यूशन भी जो ऑर्डर ऑफ पेमेंट रहता है, ठीक है, उसमें भी आपको पता है शेयर होल्डर का नाम आखिर में होता है। अरे बैंक को अपना पैसा नहीं मिलने वाला है, ठीक है, शेयर होल्डर को क्या ही मिलेगा, ठीक है, शेयर होल्डर हमेशा आखिर में ही यहाँ पे रहता है। तो एक जस्ट फॉर्मेलिटी होती है। वैसे भी अभी ये कंपनी ट्रेड भी ज़्यादा यहाँ पे होती है नहीं, और होगी भी क्या, यहाँ पे सिर्फ गिरावट ही देखने को मिल जाती है। एशियन पेंट के नंबर देखने को मिले थे, नंबर इतने ज़्यादा इंप्रेसिव नहीं थे, हम सभी लोगों ने देख लिया है। क्वार्टरली, ईयरली एस्टिमेशन हर चीज़ में गिरावट हम लोग को देखने को मिलती है। इवन दो एक्सेप्शनल आइटम भी था, बट स्टिल ओवरऑल परफॉर्मेंस थकेली हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल चुके हैं। डेटा पैटर्न डिफेंस वाली कंपनी जिसने एकदम धूम धड़ाकेदार परफॉर्मेंस दिखाया था, आप देख सकते हो, उसके भी नंबर्स में हम लोग को थोड़ा सा इस वक्त का डिसअपॉइंटमेंट वाला पैटर्न साफ साफ नजर आते हुए देखने को मिल चुका है। सो मार्केट को कल कैसा रहता है रिएक्शन, वो देखने वाली बात है। देन एडवांस टेक्नोलॉजी की बात करें, इनके भी नंबर में कुछ खास परफॉर्मेंस देखने को नहीं मिल रहा था। रेवेन्यू प्रॉफिट की बात कर ले तो डिसअपॉइंटमेंट वाला परफॉर्मेंस था। हाँ, दो कंपनीज ने काफ़ी इस खराब पिच के ऊपर अच्छी बैटिंग की थी। एक था KIMS, Krishna institute of medical science की अगर बात करें तो, एंड डिविज लेबोरेटरीज। सो देख लेते हैं कल इनके प्रति क्या बाजार का रिएक्शन रहता है, ठीक है, क्योंकि इन्होंने अच्छा डिसेंट रिजल्ट यहाँ पे दिखाए थे। जोमेटो की बात करेंगे तो जोमेटो थोड़ा सा फोकस में रहेगा दो चीज़ों के चलते। एक तो स्विगी का आईपीओ देखने को यहाँ पे मिल रहा है, एंड दूसरा जोमेटो एंड स्विगी के पीछे हम लोग को कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया का इन्वेस्टिगेशन देखने को यहाँ पे मिल रहा है। ऐसी खबर रिपोर्ट के जरिए देखने को मिल रही है। क्यों? क्योंकि वो हम लोगों को मतलब बोलते हैं ना, रूल्स को तोड़ते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं, ठीक है। ऐसे कुछ एग्रीमेंट्स करके ये चल रहे हैं जिसके चल चीज़ के चलते हम यहाँ पे कह सकते हैं कि कंपटीशन यहाँ पे क्रिएट ना हो, ठीक है, इस प्रकार की वो काम करते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं। मतलब अभी देखिए है तो रिपोर्ट के जरिए, बट फिर भी अगर मैं बात करूँ, बीच में हम लोगों ने क्या देखा था, जोमेटो ने प्लेटफॉर्म फी कितना किया था, एक एग्जाम्पल दे रहा हूँ आपको, दस रुपये का दिया था। तो लोग क्या करेंगे, स्विगी के पास जाएंगे कि नहीं, क्योंकि उनका प्लेटफॉर्म प्लेटफॉर्म फी कम था। तो स्विगी ने भी क्या कर दिया, नेक्स्ट दिन दस कर दिया भाई इसको भी, तो अभी कहाँ पे जाओगे, हो गया ना कंपटीशन खत्म। तो यूजुअली इस प्रकार की चीज़ें अलाउड नहीं होती है, ठीक है। अभी देख लेते हैं आगे क्या होता है करके, किस प्रकार का एक्शन इनके ऊपर लिया जाता है। कंपनी कोई तबाह विबाह नहीं होती है, लग भी गया तो क्या ज़्यादा से ज़्यादा पेनल्टी लगेगा। देख लेते हैं आगे क्या डील होता है करके, ठीक है। बट ये चीज़ें हम लोग को जहाँ जहाँ पे डियोपॉली देखने को मिल जाती है वहाँ पे इस प्रकार की चीज़ें देखने को मिल जाती है। इसमें कंपनी फ़ायदा उठाते हैं, कस्टमर तो भाई पीसी जाता है, ठीक है। टेलीकॉम सेगमेंट में भी हम लोग को वही चीज़ें देखने को मिल जाती है। रिलायंस की अगर हम लोग बात करेंगे तो लगातार गिरते ही जा रहा है, इतनी बड़ी कंपनी, ठीक है। इसके ऊपर आज मैंने एक डिटेल में वीडियो भी बनाया है। सबसे बड़ा अगर डर कोई है, ठीक है, तो उसमें यही देखने वाली बात है कि क्या इलॉन मस्क की एंट्री होगी कि नहीं, क्योंकि जियो की अगर हम लोग बात करें डिजिटल, तो उसका एक बहुत बड़ा सिग्निफिकेंट पोर्शन रिलायंस इंडस्ट्री में हम लोग को देखने को मिल जाता है। देन अगर हम लोग यहाँ पे बात करेंगे कल के दिन के हिसाब से, तो बहुत सारे इंपॉर्टेंट कंपनी के नंबर है, आप चाहो तो फटाफट नोट करके यहाँ पे चल सकते हो। जैसे कि आरती सर्फ के नंबर आप देख सकते हो, नैनो कैप टाइप की कंपनी है, काफ़ी ऊपर नीचे हो जाते हैं इनके नंबर्स के बाद। चार्ट पैटर्न की बात करें तो और कौन कौन सी कंपनी थोड़ा फास्ट कवर करेंगे, कोई रह गया तो भाई बुरा मत मानना। देन अगर बात करेंगे तो आज़ाद, आज़ाद I guess Azad engineering है, चेक कर लेते हैं एक बार। येस, आज़ाद इंजीनियरिंग बहुत ही उम्दा कंपनी है। बजाज कंज्यूमर के नंबर को आप चाहो तो थोड़ा सा पढ़ सकते हो। देन उसी के साथ साथ आई गेस ये बलरामपुर चीनी होगा, चेक कर लेते हैं। यस, बलरामपुर चीनी के भी नंबर कल हम लोग को देखने को मिलेंगे। बैंक ऑफ इंडिया के नंबर को ज़रूर यहाँ पे देखना है, ठीक है। देन उसी के साथ साथ बंसल वायरिंग को आप चाहो तो थोड़ा बहुत स्टडी कर सकते हो। बीएमएल के नंबर सरकारी कंपनी ज़रूर नोट करके चल लेना। थोड़ा सा और फास्ट यहाँ पे चलते हैं। बी एल एस कौन सा है? बी एल एस इंटरनेशनल है क्या? Yes, B L S international वाली कंपनी को भी आप ज़रूर चेक कर सकते हो। ब्लू डार्ट वाली कंपनी ज़रूर इसके नंबर को यहाँ पे देखना है। देन निफ्टी फिफ्टी वाली company Britannia industry F M C G वाली कंपनी ज़रूर इसको फोकस में रखना है। देन कैंपस के नंबर देखने को मिलेंगे, फुटवेयर वाली कंपनी नोट करके चल लेना। मतलब कल के दिन भी अगर हम लोग बात करें तो बहुत सारे कंपनी के बड़े बड़े नंबर देखने को मिलने वाले। देन केमिकल वाली कंपनी कैम्क्रस को भी थोड़ा बहुत आप स्टडी कर सकते हो।
थोड़ा और आगे बढ़ते हैं डी सेगमेंट में आगे तो देवयानी इंटरनेशनल को ज़रूर आप पढ़ सकते हो यहाँ पे। देन उसी के साथ साथ थोड़ा और आगे बढ़ लेते हैं फटाफट फटाफट डॉलर के नंबर आप थोड़ा बहुत यहाँ पे गो थ्रू कर सकते हो। देन उसी के साथ साथ ई एम आई एल की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें, ठीक है, इलेक्ट्रॉनिक मार्ट इंडिया लिमिटेड, ज़रूर इस कंपनी को नोट करके चलना है। देन उसी के साथ साथ फ्रैंकलिन है, देन फ्यूजन, फ्यूजन मतलब आई गेस वही माइक्रो फाइनेंस है क्या, फ्यूजन फाइनेंस, ठीक है, आप चाहो तो इसको थोड़ा बहुत स्टडी कर सकते हो। गैलेक्सी सर्फ, अगेन आरती सर्फ जैसा ही है, उसको भी स्टडी यहाँ पे कर लेना, काफ़ी वॉलेटाइल रहता है। देन गॉडफ्रे फिलिप्स की बात करें, सिगारेट वाली कंपनी, टायर वाली कंपनी गुडलक को ज़रूर स्टडी कर लेना, ठीक है। तो कल भी बहुत सारे कंपनीज है। देन ग्रेफाइट की बात करें, एच ई जी ग्रेफाइट आप सभी लोगों को पता ही है, ठीक है। ग्रीन पावर, इसको भी थोड़ा बहुत आप स्टडी यहाँ पे कर सकते हो, नोट कर लेना। अभी बहुत सारे नंबर आएंगे आखिरी आखिरी समय पे, ठीक है। एच जी इंफ्रा की अगर हम लोग बात करेंगे, काफ़ी ज़बरदस्त ये कंपनी ने परफॉर्मेंस दिखाया है। हिंडाल्को जैसे कंपनी के नंबर है, हिंद कॉपर जैसे कंपनी के नंबर है, एच एल ई ग्लासकोट के नंबर देखने को मिलेंगे। जे एम एम फॉडलर के नंबर काफ़ी पुअर थे, देख लेते हैं इसके नंबर कैसे आते हैं। देन अगर हम और आगे बढ़ेंगे, ठीक है, थोड़ा अभी फास्ट बढ़ लेते हैं वरना तो इधर ही चलते रहेंगे। देन जुबिलेंट फूड वर्क्स के नंबर देखने को यहाँ पे मिल जाएंगे, डोमिनोज पिज़्ज़ा वाली कंपनी। देन और कौन से नंबर देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं, थोड़ा सा और आगे यहाँ पे बढ़ते हैं, एम सेगमेंट में आगे, देन थोड़ा सा और आगे जाएंगे तो थोड़ा और नीचे, तो एन से एन एम डी सी के नंबर को आप चाहो तो थोड़ा बहुत गो थ्रू कर सकते हो, ठीक है। ऑन मोबाइल चाहो तो थोड़ा सा इसको भी यहाँ पे पढ़ सकते हो। देन उसी के साथ साथ ओरिएंट के थोड़े से नंबर को गो थ्रू कर लेना। देन उसी के साथ साथ अगर और थोड़ा फटाफट फटाफट नीचे देख लेते हैं, जो भी कोई अगर इंटरेस्टिंग कंपनी रहेगी, रुस्तम जी थोड़ा बहुत स्टडी कर लेना, ठीक है। देन उसके बाद एस सेगमेंट में भी बहुत सारे कंपनी, स्नोवैन को चाहो तो थोड़ा बहुत पढ़ सकते हैं आप यहाँ पे, ठीक है। देन उसी के साथ साथ थोड़ा और आगे जाएंगे, और कौन सी कंपनी है, तो यूपीएल कंपनी के नंबर ज़रूर स्टडी कर लेना, एग्रोकेमिकल वाली आप सभी लोगों को पता है। वैभव ग्लोबल ज़रूर चाहो तो इसको स्टडी यहाँ पे कर सकते हो, ठीक है। देन उसके बाद वारे के नंबर ज़रूर देखने को मिल जाएंगे, ज़रूर इसको आप लोगों ने यहाँ पे स्टडी यहाँ पे करना है। तो ठीक है, जितने इंपॉर्टेंट नंबर थे वो फटाफट एक ओवरव्यू करके मैंने आप लोगों के सामने यहाँ पे रख दिया। ऐसे बहुत सारी कंपनियाँ अभी विष्णु मतलब विष्णु केमिकल है क्या, यस विष्णु केमिकल के भी नंबर चाहो तो आप यहाँ पे पढ़ सकते हो, ठीक है। देन एनटीपीसी की अगर हम लोग बात करेंगे तो आप सभी लोग पता है ये कंपनी फोकस में आएगी बिकॉज NTPC Green का आईपीओ यहाँ पे आने वाला है। यस, डेटा सामने यहाँ पे आ चुका है, ठीक है। कुछ चंद दिनों में शायद से कल परसों ही शायद से पूरा डेटा भी सामने यहाँ पे निकल कर आएगा। तो NTPC Green के चलते एनटीपीसी रडार के ऊपर यहाँ पे जरूर रहेगा। हालांकि देखा गया तो आईपीओ वाला माहौल अभी काफ़ी डल हो चुका है बिकॉज ऑफ मार्केट का जो प्रेशर देखने को मिल जाता है। जेएमपी उड़ जाते हैं, आपको पता ही है, काफ़ी सारी ऐसी भीड़ होती है जो सिर्फ आईपीओ में निवेश करने के लिए आती है, तो बिल्कुल भी अभी फिलहाल तो नज़र यहाँ पे नहीं आ रही, बट फिर भी देख लेते हैं कि जेएमपी इनका कैसा रहता है, कैसा ओवरऑल परफॉर्मेंस रहेगा, उस हिसाब से आगे की चीज़ें देखने को मिल सकती है। तो ठीक है दोस्तों, जितने इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे सारे कवर कर लिए। वीडियो हेल्पफुल लगा होगा तो चाहो तो लाइक एंड शेयर कर सकते हो। मिलते हैं कल, तब तक के लिए बाय बाय।